अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं अपनी किचन में बनाने जा रही हूँ Apple Dessert, एक नई ऑथेंटिक रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो जिसके लिए ले लिया है मैंने ये एक बड़े साइज़ का आलू, एक बड़े साइज़ का Apple और एक मैंने ले लिया है केला। तो चलिए मैं और Ingrindients बताती हूँ आपको। तो मैंने ले लिया एक टेबलस्पून कटा हुआ पिस्ता, एक टेबलस्पून ले लिया है मैंने दालचीनी का पाउडर, दो टेबलस्पून ले लिए मैंने कटे हुए बादाम, मैंने इस शेप में काट लिए थे, सात से आठ लिए हैं मैंने अखरोट के दाने, तो आप देख सकते हैं। तो मैंने ले लिए यहाँ पर तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, एक मग लिया है दूध, ये चार टेबल स्पून ले लिया है मैंने मक्खन और नाइन टेबल स्पून ले लिया है मैंने चीनी। हम इसको भी टाइम टाइम पर इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए आइए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने ले लिया है ये आलू, जो आलू मैंने लिया था उसको अच्छे से छील लिया है और उसको धो लिया है। और इसमें मैं काटूंगी इसमें से जो मीडियम साइज का, ना मोटा और ना बारीक, इसमें जो बीच वाला स्लाइस करने का है मैं उससे इसके बारीक बारीक छल्ले काटूंगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से हम इसके छल्ले निकालेंगे। ये पहली ट्रिक है कि हमें आलूओं को बहुत मोटा मोटा नहीं काटना है, मोटा मोटा काटेंगे तो ये कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए आप सब कर लिए हैं मैंने। तो मैं ले रही हूँ एक पैन और उसमें डाल रही हूँ दो टेबलस्पून मक्खन और इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे। इसके मेल्ट होते ही अच्छे से हम पैन ग्रीस कर लेंगे ताकि हम ये जो आलू डालें ये चिपके नहीं, जले नहीं। वैसे तो नॉन स्टिक है ऑब्वियसली, ये चिपकेगा नहीं, जलेगा भी नहीं। हम चलाते रहेंगे, अच्छे से ग्रीस कर लेंगे पैन को और इसमें ऐड कर देंगे अब आलूओं को। तो अच्छे से हम इन्हें जब तक पकाएंगे, हमें गोल्डन कलर वलर नहीं देना है, हमें बस इनको अच्छे से टेंडर करना है। आप हल्का सा पानी भी ऐड कर सकते हैं अगर ये नहीं होते, इसमें बिना पानी के भी हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इन्हें अच्छे से टेंडर कर लेना है बस। तो आप देख सकते हैं दस मिनट बाद ये टेंडर होने शुरू हो रहे हैं। तो बहुत लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने इनको काम करा है। मैंने मैं डाल रही हूँ इसमें चीनी टेबल स्पून, तीन टेबल स्पून चीनी, और इसको अच्छे से मेल्ट होने दूंगी और इसको अच्छे से टेंडर भी होने दूंगी। जब बिल्कुल बेहतरीन करके ये टेंडर हो जाएगा तो इसका कलर बिल्कुल ट्रांसपेरेंट टाइप का हो जाएगा। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून दालचीनी का पाउडर और इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ले लिया है बिस्किट्स और मैं इनको इस तरह से तोड़ रही हूँ। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करने हैं, बस इतना कि थोड़े थोड़े से मोटे टुकड़े रह जाएं। इस तरह से जिस तरह मैं कर रही हूँ इसी तरह से इसको करना है। तो आप देख सकते हैं। और इसमें हम मिला देंगे ये मिक्सचर जो आलूओं का है। आप देख सकते हैं कितना ट्रांसपेरेंट टाइप का सा हो गया है। शूट नहीं किया था मैंने, पर शायद मुझसे कहीं मिस्टेक हो गई है। तो मैं ऐड के टाइम पर ये देखिए आप देख सकते हैं इसमें ऐड कर चुकी हूँ मैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका बनाएंगे हम बेस। तो आप देख सकते हैं मैंने ले लिया इस तरह का कोई भी कंटेनर या कोई भी आप ट्रे ले सकते हैं चौकोर जिसकी थोड़ी सी किनारियाँ हों। तो मैं इसको कर लूँगी ग्रीस, क्योंकि जब हम इसको सर्व करेंगे तो सर्व करने के टाइम पर ये ना तो टूटे ना चटके ना ख़राब हो और क्यूब जब हम निकालें तो अच्छे से निकल जाए, इसलिए हम इसको ग्रीस कर रहे हैं। तो अब मैं इस जो मिक्सचर है हमारा इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी इस कंटेनर में। तो आप देख सकते हैं कितना इजीली ट्रांसफ़र हो रहा है, कितना इजीली ये इसमें सेट भी हो जाएगा इस स्पैचुला की हेल्प से। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह की लेयर बनानी है हमें बिल्कुल बेस के लिए। देखिए आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये सेट हो रहा है। थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पे करें, बहुत गर्म पर करेंगे तो ये ठीक से सेट नहीं हो पाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह की बस लेयर बनानी है। दूसरी साइड से भी आप देख सकते हैं, बस जस्ट लाइक that. और इसके बाद हमें इसको रख देना है एक साइड और ले लेते हैं Banana और इसको हम छील लेंगे और बारीक बारीक से कुछ स्लाइस कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप। तो चलिए इसे काटते हैं। इस तरह से स्लाइस करना है। अगर इसको काटते हैं और ये काला ना पड़े तो अपने चाकू को हल्का सा नींबू के जो नींबू के टुकड़े से आ, साफ कर लें, तो इससे ये काले नहीं पड़ेंगे। मैंने इसी तरह किया था तो इंशाल्लाह ये काले नहीं पड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से इन्हें सारा प्लेस कर देना है, इक्वली प्लेस करना है, ठीक है। अब इसको भी रख देते हैं साइड पर। ले लेते हैं Apple, इसको भी छील लिया है। अगर आपको इसके छिलके पसंद है तो आप इसको इस एज it is भी कर सकते हैं। मैंने छिलके नहीं पसंद, इसमें छिलके थोड़े से अच्छे नहीं लगते हैं, तो इन्हें कर लेते हैं हम बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेते हैं पूरे Apple को इस तरह से। तो आप देख सकते हैं इतने बारीक बारीक टुकड़े हमें इसके Apple के करने हैं, पूरा Apple काट लेना है। ये देखिए मैं दिखा उठाकर दिखाती हूँ एक या दो। ये देखिए इस तरह हमें इनके टुकड़े कर लेने हैं। तो सारा Apple काट कर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए पूरा Apple काट लिया है मैंने। तो चलिए अब इसको भी टेंडर करना शुरू करते हैं। तो मैं ले लेती हूँ एक पैन और इसमें डाल रही हूँ फिर से दो टेबलस्पून मक्खन और इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। आप देख सकते हैं ये मेल्ट हो गया हो गया है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ Apple और इस Apple को भी हम तब तक सौते करेंगे जब तक कि अच्छे से टेंडर नहीं हो जाता। इसमें हम डालेंगे तीन टेबलस्पून चीनी ताकि ये भी मीठा रहे, फीका कुछ भी नहीं रहेगा। हम तीनों चीज़ों में जो बनाएंगे, इनकी लेयर लगाएंगे, वो मीठी ही होनी चाहिए, तक मीठा कम नहीं होना चाहिए क्योंकि दिवाली फेस्टिवल है, दिवाली के टाइम पर मिठास ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। तो एक टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ इसमें दालचीनी का पाउडर। ये बहुत ही मस्ट है, ये स्टार Ingredients है इस वाली रेसिपी का। Apple के साथ सिनेमन पाउडर बहुत ही यमी और टेस्टी लगता है। तो आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से मेल्ट हो रही है। तो अब हम ये अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं, अच्छे से टेंडर भी हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें से एक, एक या दो टेबलस्पून का अमाउंट एक बाउल में निकालूंगी और जिसको हम इस्तेमाल करेंगे लास्ट में गार्निशिंग के टाइम पर। बाकी हम Apple को रख देंगे एक साइड और ले लेते हैं दूसरी सॉस बनाने के लिए या फिर वाइट सॉस जिसको बोलते हैं। तो मैंने ले ली है एक कढ़ाई और उसमें फिर से डाल रही हूँ मैं दो टेबलस्पून मक्खन और इस मक्खन को डालकर मैं इसमें ऐड करूँगी वही तीन टेबलस्पून जो हमने मैदा ली थी। और इसको जब तक भूनेंगे जब तक ये कलर चेंज नहीं हो जाता, आप देख सकते हैं। और इस टाइम पर दूसरी ट्रिक ये है कि आपको कोई और यूटेंसिल नहीं लेना है, जो लम्ब्स इसमें पड़ेंगे वो सिर्फ यूटेंसिल ही निकाल सकता है और कोई यूटेंसिल काम करेगा ही नहीं। और इस काम को आपको मीडियम टू लो फ्लेम पर करना है, नहीं तो लम्ब्स पड़ जाएंगे। और हो सके तो फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। तो ये बहुत अच्छे से हमने वाइट सॉस रेडी कर लिया और इसमें मैं डाल रही हूँ फिर से तीन टेबलस्पून चीनी और इसमें मैं डाल रही हूँ वो Apple जो हमने अभी सौते कर कर रखे हुए थे। इस सॉस में हम इसे ऐड कर देंगे। तो इसे फिर दो मिनट के लिए पकाएंगे और फिर से मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून दालचीनी का पाउडर जो इसमें बहुत ही यमी फ्लेवर लेकर आता है। तो इस सॉस को हम रेडी होने तक इंतज़ार करेंगे जब तक ये ठंडी नहीं हो जाती। उसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो आप देख सकते हैं ये ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद अब हम इसको सेट कर देंगे अपने कंटेनर में। ये अच्छे से ठंडी हो चुकी है, ठंडी होने के बाद ही हम इसको कंटेनर में सेट करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने वापस से वही कंटेनर ले लिया है और इस पर दालचीनी का पाउडर और कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं इस पर डाल रही हूँ और इसमें ऐड कर रही हूँ वही वाइट सॉस विद Apple जो हमने अभी ठंडी करके रखी हुई थी, वो इस पर डाल देंगे और अच्छे से सेट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये सेट हो रही है स्पैचुला की हेल्प से, क्योंकि ये ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसको गार्निश करेंगे वो Apple के पीसेस से जो हमने निकाले थे। आप देख सकते हैं इस तरह से प्लेस कर देने हैं सभी और गार्निश करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट से जो मैंने काट के रखते रखे थे, काजू और पिस्ता। ये देखिए मैं पहले काजू डाल रही, बादाम डाल रही हूँ और फिर इसको लास्ट में वॉलनट यानी कि अखरोट। इस तरह से आप देख सकते हैं कितना यमी, कितना Awesome, कितना ऑथेंटिक हमारी रेसिपी लग रही है। तो last but not the least मैं इसे गार्निश करूँगी पिस्ता से। तो आप देख सकते हैं इस तरह।
अब इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए और उसके बाद फिर हम करेंगे इसको सर्व। एक बार आप इसका टेक्सचर देखिए कितना प्यारा लग रहा है। मैंने अभी इसको फ्रिज में प्लेस नहीं करा, प्लेस करने से पहले मैं आपको दिखा रही हूँ और उसके बाद फिर आपको प्लेस करने के बाद जब मैं इसको निकालूंगी फ्रिज में जब दिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा और अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो इसको अब हम निकाल लिया है मैंने फ्रीजर में से। ये तीसरी ट्रिक है, इसको गरम-गरम या फिर नॉर्मल टेम्परेचर पर सर्व नहीं करें। ये इसका जो Awesome टेस्ट आना है वो बिल्कुल ठंडा होकर आना है। तो तीन घंटे बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाला था और इसके इस तरह से पीस कर लिए थे। तो अब मैं निकाल रही हूँ उसको प्लेट में। तो आप देख सकते हैं कितनी यमी, कितनी Awesome, कितनी ऑथेंटिक हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। अपने दिवाली के मेन्यू में मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ऐड करें, तो अपनी फैमिली के लिए बनाएं, खाएं, खिलाएं और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और इंट्रोड्यूस करें अपने नए गेस्ट को। तो मिलते हो अगली किसी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।